हाई गाइस मेरे नामे आरेन और आप देख रहे हैं टेक्नोलोजी सेलेक्टेड वीडियो मेरे चैनल लर्ण विद आरेन में और आज हम अन्बॉक्सिंग करें एट न्यू फोन की जो अभी देसेंट्ली लाउंच हुआ है काफी पॉपलर हो चुका है मैं बात कर रहा हूं मोटो जी 5 प्लस की तो चलिए देखते हैं इसके बॉक्स में में क्या कर मिलता है और जल्दी से इसका क्विक रिव्यू करते हैं तो गैस चलिए पहले बात करते हैं इसके क्विक स्पैसिफिकेशन की तो इसमें फूल एचडी की स्क्रीन है 5.2 इंचिस की 12 मेंगा पिक्सल का रियर कैमरा है और 5 मेंगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा है साथ में 4GB RAM 32GB की हार्ड डिस्क मिल वही है इसमें 3000MH की बैटरिय और साथ में उक्टा कोर प्रसेसर मिल रहा है तो चलिए इसके देखते हैं बॉक्स में सबसे पहले आप देखेंगे इसमें Moto G5 Plus का बहुत ही अच्छा इन्होंने यहां पर लिखा हुआ है और इसके बाद 5.2 इंचिस की HD स्क्रीन मिल रही है साथ में 2.0 GHz का उक्टा कोर प्रसेसर है 12 Megapixel का Rapid Focus कैमरा 3000MH की बैटरिय है और इसमें लिखा गया है कि यह फोन आपको बहुत ही अच्छी लो लाइट में भी images capture करने के लिए option देता है और साथ में बहुत ही अच्छा sleek design है तो चलिए द लगा हुए और काफी अच्छा lightweight और हलका phone है जिसको देखकर लगता है कि काफी मेनत इस पे company ने केस को बनाने में और इसका lunar grey model है यह इसमें gold variant में हमको मिल जाता है और चलिए इसको पहले side में रखते हैं और बाकी चीज़े देखते हैं कि इसके अंदर हमें और क्या-क्या मिलता है तो यहां पर hello moto का काड है जो हमारे welcome काड है इसमें है कुछ नहीं इसको side में रख देते हैं सिर्फ देखने के लिए है और इसमें नजर आ रहा है moto का headphone headphone की quality इतनी अच्छी नहीं लग रही है क्योंकि यह plastic से बना हूँ एक normal सा headphone है जो इनके पहले वाले सबी sets के है कि आपको एक अच्छा headphone चाहिए सपोन के साथ music सुनने के लिए voice recording के लिए यह और चीजों के लिए तो मार्केट से new purchase भी कर सकते हैं इसके बाद देखते हैं इसका adapter काफी अच्छा design किया गया adapter है काफी fast turbo charging adapter है यह और आपके phone को काफी fast चार्ज कर देगा और आपकी battery का देर तक चलेगी ऐसा company का कहना है और पीछे भी लिखा हुए है कि अगर आप अपने phone को charge कर लेते हैं तो all day battery आपकी चल सकती है इसके बाद जो एक इसके साथ मिलता है इसका USB port है जो आपके phone को charge करने में help करेगा इसके बाद इसमें जो न्यू चीज मुझे दिख रही है व ब्लैक कलर का charger है और उसके साथ वाइट कलर की इन्होंने पीन दी हुई है जो कि थोड़ा सा strange है अगर ब्लैक ग्रे कलर का यह पीन होता तो और भी ज्यादा बैटर होता बट एनिवेज उसके बाद देखते हैं यहां पे कुछ बुकलेट्स आप देखेंगे जिसमें मैनु बार इन्होंने इसके एजिस को काफी राउंड कर दिया है लिउनर ग्रेस का कलर वेरियंट है जो कि बहुत ही जादा अच्छा लुक देखता है तो चलिए इसके स्टिकर को ताल देते हैं उसके बाद हम इसके फोन को देखते हैं कि इसमें क्या क्या स्पैसिफिकेशन दी आगे एक्स्ट्रा क्या फेचर इसके अंदर हैं तो वहाई यहाँ पर सबसे ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर शींत्य दिया गया है जिसमें आप स्पिंट इंसर्ट कर सकते हैं और सिम दो समी दिए गए आप विक्रम पर देखेंगे तो यहां पर आप मैमरी काड़ सक है जहां पर एक सेम या एक memory card डाल सकते हैं लेकिन यहां पर दो सेम और साथ में memory card डाल सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छी बात इस phone में मुझे लगी है उसके बाद हम देखते हैं इसके side में तो सकते हैं यहाँ पर देखेंगे तो audio के लिए यहाँ आपको यहाँ पर डिया गया है और left side में पूरा यहां पर यां पreकिन कि नहीं आपको देखने के लिए लेकिन इसका design जो है revolu लके साथ में जो कैमरा है वो bulge out हुआ है बहुत इच्छ है और जो मिडल में बटन देख रहे हैं यह बटन कोई प्रेस बटन नहीं आप इसको प्रेस नहीं कर सकते हैं लेकिन अगर ऐसे home बटन आप इसको यूज करना चाते हैं तो आप सेटिंग में जाके कुछ option select करके वहां से आप इसको यूज कर सकते हैं तो चलिए मैं इस phone को start कर लेता हूं और उसके बाद में आपको specifications बताऊंगा setup करके कि किस तरह से ये phone work कर रहा है और क्या क्या इसके तो चलिए मैंने phone को start कर लिए आप देखते हैं कि किस तरह से phone work करता है इसके अगर आपको home पे जाना है और आप सारे apps देखना चाते हैं तो आपको इसको slide अपड़ करना पड़ेगा जैसे कि Google Pixel में भी हमें option मिल जाता है कुछ-कुछे वैसी ही याद दिलाता है तो यहां पर क्लिक करेंगे तो आपको moto का भी option मिलेगा जहां पर कि आप क्लिक करके अपने gestures को और बाकी options को select कर सकते हैं और इसका fingerprint जो है अब देखेंगे बहुत ही ज्यादा आप फास्ट है जो मैं अपने fingerprint लगा चुका हूँ होम बटन पर हलका सा टैप करता ही phone ओपन हो जाता है इसके बाद यहां पर आपको option में FM radio भी साथ में मिल रहा है जो कि कई आज कल touch phones में नहीं भी मिलता है तो वह FM radio को option भी यहां पर दिया गया है जो आप audio headphone लगा कर इसक से कुछ apps download करने के बाद अब मुझे 24.something की memory यहां पर मुझे मिल रही है अब इसके बाद बात करते हैं हम चलिए इसके camera के बारे में तो इसका camera open करके देखते हैं तो किस तरह से इसके camera की quality है वह वह से काफी अच्छी quality है lighting भी काफी अच्छी है यहां पर but camera की quality काफी अच् photo की speed है क्लिक करने की काफी fast है phone की और एक tap में किस तरह से phone कितनी सारी photos को click कर रहा है तो आप zoom in zoom out भी कर सकते हैं और देख सकते हैं इसकी photo के clarity को और अगर आप manual option set करना चाहते हैं और आपके अच्छी photography में आपकी knowledge है और आप चाहते हैं कि मैं manual setting करके photographs को या वीडियो को ब हैं तो इसके यह जो home buttons आपको दिये गए है screen पर इनको भी हटा सकते हैं और अपने beach वाले button को as a home button use कर सकते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर जाना है और click करना है motor के option में यहाँ पर आपको दिखेगा gesture का option और वहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर one button navigation का option है उस पर आपको click करके इस option को on कर देना है और जैसे ही आप इसको on करते हैं आपका जो home button का option है यह पुराने तरीके का यह हट जाएगा और आपका button जो main button बीच में दिया गया है वही as a home button work करेगा तो आपको इसमें on करके enable करके इसको फिर जो options आ रहे है next next के उसको दो तीन बार click कर देना है उसके बाद आपका home button यह आपका fingerprint भी बन जाएगा जिसको आप fingerprint लगा के on कर सकते हैं फोन को fingerprint से off कर सकते हैं और fingerprint से ही swipe करके आप right या left कर सकते है जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ अभी आप देखेंगे यह आपर run options हट गया है अब मैं इस पर अपना thumb लगाता ह से दुबारा phone on हो गया है मेरा fingerprint work कर रहा है और यहीं से मैं उपर slide कर सकता हूँ अब अगर आपको आपने कोई applications खोली हुई है और आप उनको हटाना चाहते हैं धेर सारी applications आपकी खुली हुई है तो आपको इस तरह से swipe करना है right side पे तो आप देखेंगे यहां पर सभी apps मेर आ गए हैं जो खुले हुए हम इनको हटा देता हूँ और अगर आपका कोई app खुला है और आप उसको back जाना चाहते हैं तो आपको करना है left में swipe अब देखें मैं इसको left में swipe करता हूँ तो मेरा app बंद हो चुका है तो यह feature है जो कि मैं को बहुत अच्छा लगा है आप दो कमेंड मॉक्स में ज़रूर बताइएगा और प्लीज इस वीडियो को like कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को and don't forget to press the bell icon ताकि इस तवा के notifications मेरी वीडियो के आपको अपनी mobile पर आगे भी मिलते रहे फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो में टेविन टेक क्यर